क्या आपका बच्चा बार बार ब्रेस्ट फीडिंग मांग रहा है या बार बार स्तनपान की डिमांड कर रहा है? Yes yes then this video is for all of you. This video is basically हर वो नई मम्मा के लिए है जो अभी नई नई मम्मा बनी है, बच्चे को ब्रेस्ट फीड करना सीख रही है, कभी कभी बहुत कंफ्यूज हो जाती है, अरे अभी तो ब्रेस्ट फीड करवाया था, ये तो बार बार ब्रेस्ट फीडिंग कर रहा है। Uh, मेरे पर्सनली स्टूडेंट के केस में बहुत सारे केसेस ऐसे सामने आए कि जहाँ पे लड़कियाँ मुझे फ़ोन करके बताती है कि मैं पिछले चार घंटे से सिर्फ बच्चे को ब्रेस्ट फीड ही करा रही हूँ। तो क्या है इसके पीछे साइंस क्या है, करवाना है नहीं करवाना है? और ऐसे वक्त बहुत बार ऐसे हो जाता है कि फैमिली आपको प्रेशराइज करती है कि बच्चा भूखा है, आपका दूध बहुत कम है, आपको टॉप फीड देना चाहिए, आपको बच्चे को लैक्टोजन मतलब पाउडर का दूध देना चाहिए, आ, बच्चा सेटिस्फाइड नहीं हो रहा है इसीलिए बच्चा बार बार दूध मांग रहा है। तो आइए जानते हैं इसके पीछे वजह क्या क्या हो सकती है। फर्स्ट वजह, बच्चा अगर बार बार दूध मांगता है तो आपको ऑब्जर्व करना है क्या ये क्लस्टर फीडिंग तो नहीं है। क्लस्टर फीडिंग बेसिकली ये होता है कि अगर बच्चा आपका एट स्ट्रेच तीन से पाँच घंटे सोया है, सो यूजुअली हम लोग बोलते हैं ना मैक्सिमम गैप जो आप रख सकते हो वो पाँच घंटे का है, अप्रॉक्सीमेटली uh, बच्चा पंद्रह बीस दिन का होने के बाद। पहले पंद्रह बीस दिन the strict gap should be दो से तीन घंटे के बीच का गैप, बट पंद्रह बीस दिन के बाद चल जाता है, मतलब तीन से पाँच घंटे के बीच में भी अगर बच्चा सो रहा है at stretch that's okay, so baby will understand कि मुझे भूख लगी है तो उठना है, रोना है, डिमांड करना है। तो अगर बच्चा तीन से पाँच घंटे सोया हुआ है तो बच्चा उठने के बाद बार बार दूध मांगेगा। इसको बहुत लोकल लैंग्वेज में बोलना हुआ तो हम लोग बोलते हैं कि बच्चा वसूल करके ले रहा है कि मैंने पाँच घंटा दूध नहीं पिया तो अभी मैं बार बार पी के मुझे जितना दूध चाहिए उतना ले लूँगा, which is a very positive sign. तो अगर कोई मुझे मैसेज करता है कि मेरा बच्चा पिछले तीन घंटे में बार बार दूध मांग रहा है, तो मेरा पहला क्वेश्चन रहेगा कि क्या उसके पहले बच्चा लंबा सोया था? हाँ, बच्चा चार पाँच घंटे के लिए सोया था, then this is a cluster feeding. Second thing जो आपको चेक करना है, अगर बच्चा बार बार दूध मांग रहा है, क्या आपका ब्रेस्ट फीड का फ्लो प्रॉपर है, क्या मुझे दूध इनफ है? इसके लिए हम लोग Mydvija यूट्यूब चैनल के ऊपर एक वीडियो भी कर चुके हैं, do I have, how do I know that I have enough breast milk. So कुछ तरीके हैं जानने के कि बच्चे का सुसु काउंट चेक करो, बच्चा कितनी देर के बाद दूध पीता है चेक करो, सो you will understand कि आपका दूध इनफ है या नहीं है। अगर आपका दूध ही इनएडेक्वेट है, इसके लिए बच्चा बार बार दूध मांग रहा है, तो यस, आपको एक बार किसी ब्रेस्ट फीडिंग एक्सपर्ट से या आपके गायनाक से या डॉक्टर से एक बार बात करके ले लेना चाहिए। नेक्स्ट वजह जो इस बात का हो सकता है, इसका यह है कि लैचिंग इज रॉन्ग। मेरे बच्चा आधा आधा एक एक घंटा लेके ब्रेस्ट फीडिंग कर रहा है, बट उसका पेट ही नहीं भर रहा है, वो तो बार बार दूध मांग रहा है। इसका मतलब शायद से बच्चे का लैचिंग, लैचिंग मतलब क्या होता है, बच्चा जब भी ब्रेस्ट फीड करने के लिए मुंह खोलता है तभी निप्पल और निप्पल के साइड का ब्राउन एरिया दोनों भी बच्चे के मुंह में होना चाहिए। तो breast feeding should never be Breast feeding should always be up. Ideal book बोलता है कि होठों के ऊपर और होठों के नीचे ब्राउन पार्ट ज़्यादा नहीं दिखना चाहिए, तो वो प्रॉपर लैच हो गया जहाँ पे आपको प्रॉपर ग्रिप फील होता है। अगर ऐसे लैच में बच्चा दूध पी रहा है तो आपको ऑब्जर्व होगा कि बच्चा बहुत अच्छे से दूध पीता है, बच्चे का पेट भी जल्दी भर जाता है, and then routine gets into set. But अगर लैचिंग ही गलत है तो आधा घंटा पिलाओ, एक घंटा पिलाओ कि चार घंटा पिलाओ, बच्चे का पेट नहीं भरने वाला है। तो right latching is the key, ताकि बच्चा बार बार डिमांड ना करे। नेक्स्ट वजह, चेक करो कहीं बच्चा बोर तो नहीं हो रहा है। यूजुअली ये जो बार बार रो रहा है बच्चा, फीड ले रहा है, फिर रो रहा है, फीड ले रहा है, फिर कहीं जाके सूद हो रहा है, ये कहीं ना कहीं कनेक्टेड होता है कि पूरा दिन आप कमरे के अंदर हो, बच्चा पक गया है, बोर हो गया, और यूजुअली अप्रॉक्सीमेटली सेम टाइमिंग के आसपास बच्चा इरिटेट होता है। So it's a sign of irritation. So science कहता है कि बच्चे का जब भी so thumb sucking kind of thing, या बच्चे के मुंह में जब भी निप्पल होता है, ये बच्चे को एक सूदिंग और कामिंग इफेक्ट देता है। जब भी बच्चा बहुत बोर और इरिटेट हो गया तो बार बार ब्रेस्ट फीडिंग के लिए डिमांड करते हैं ताकि उनको थोड़ा सा सूदिंग फीलिंग आ सके और इरिटेशन कम हो सके। So this can actually, uh, need to understand कि आपको ऑब्जर्व करना है क्या मेरा बच्चा इरिटेशन की वजह से बार बार ब्रेस्ट फीडिंग मांग रहा है। सो थोड़ा सा चेंज ऑफ एनवायरनमेंट, न्यूबॉर्न बच्चे के साथ करने के एक्टिविटीज़ होते हैं, there is a video about it on Mydvija. So वो एक्टिविटीज़ अगर आप बच्चे के साथ करते हो तो आपको ऑब्जर्व होगा कि अरे हाँ यार, मेरा बच्चा तो काफ़ी पीसफुल रह रहा है। नेक्स्ट थिंग, बच्चा अगर बार बार ब्रेस्ट फीडिंग की डिमांड कर रहा है तो कहीं ना कहीं your baby is missing you. Missing you मतलब क्या, मैं तो बार बार उधर ही तो हूँ और कहाँ पे जा रही हूँ? नहीं, इट्स नॉट दैट। बच्चा जब भी पेट के अंदर होता है तभी बच्चा आपके बहुत क्लोज है, इट्स ऑलमोस्ट इनसाइड, और बच्चा कॉन्स्टेंटली आपके हार्ट बीट सुन रहा है। और बच्चा बाहर निकलने के बाद ब्रेस्ट फीड, सुसु, पॉटी, फिर किसी फैमिली मेम्बर के पास या पालने में या झोली में, तो बच्चे को लगता है कि मैं मेरी मम्मा से बहुत दूर जा चुका हूँ। ये फीलिंग को कम कैसे कर सकता है? So one of the need and requirement and must to do things, अगर आप नई नई मम्मा हो तो, नई नई मतलब मैं ऑलमोस्ट पहले एक साल की बात कर रही हूँ, आपको याद रखना है कि पूरे दिन में एटलीस्ट एक बार बच्चा आपके चेस्ट पे आए, where there is no breast feeding is on, burping के लिए नहीं, ऐसे ए वही प्रीफरेबली आपके भी बॉडी में ऊपर कपड़े नहीं चाहिए और बच्चा भी प्रीफरेबली ना हो। It's called skin to skin touch. और बच्चे को ऐसे लो कि बच्चा आपका हार्ट बीट सुन सके।
And then do whatever you want to do. आप गाना गुनगुनाओ, ललाबाय गाओ, बच्चे के लिए सीटी बजाओ, बच्चे को कोई मस्त फनी मेमोरी सुनाओ, कीप अ हैप्पी एनवायरनमेंट। बच्चे अगर सिक्योर्ड होते हैं तो कम क्रैंकी होते हैं, कम क्रैंकी होते हैं तो कम फीड का डिमांड करते हैं, मतलब अननेसेसरी फीड का डिमांड करते हैं। And that will go cool about the whole thing. Last, बहुत सारी बार लोग बोलते हैं अगर बच्चा बार बार दूध मांग रहा है मतलब बच्चा भूखा ही है। सो, एक और चीज़ आपको हम, मैं हमेशा बोलती हूँ कि थोड़ा सा दिल थोड़ा सा दिमाग दोनों को कॉम्बिनेशन में यूज़ करो। लैचिंग ठीक है, बच्चे ने 15 से 25 मिनट के बीच में अच्छे से फीड ले लिया है, खुद होके छोड़ा है, then, uh, my flow is very good, और आपको पता है कि बच्चा अभी भूखा नहीं है बट फिर भी मुआ, मुआ, ऐसे ऐसे कर रहा है, इशारे कर रहा है। नीड टू अंडरस्टैंड ये सब इशारे is not the sign of hunger. तो बच्चा बार बार दूध मांग रहा है, ये जब भी लोग को पूछते हैं तो मैं तो तुझे कैसे पता चला? सो लोग बोलते हैं नहीं वो बार बार ऐसे मुंह खोल रहा है, बार बार उंगलियां मुंह में डाल रहा है। No, that's not the right sign. तो आपको समझना है कहीं आप एज अ मदर तो गलत नहीं समझ रहे हो, नहीं बच्चा वैसे करता है मैं ले लेती हूँ तो बच्चा पी लेता है, अरे सबसे फेवरेट चीज़ है बच्चे के लिए तो बच्चा तो लेगा ही। बट अगर आप हर बार बच्चे के इशारे के साथ बच्चे को ब्रेस्ट पे लेने लग जाओगे तो आप ही आपके बच्चे को ट्रेनिंग दे रहे हो, मैं तो बार बार लेके बैठूंगी, और फिर बच्चा यूज टू होके बार बार उसी चीज़ की डिमांड करेगा। तो आपको एज अ मम्मा समझना है क्या आप जो बच्चे का सिग्नल या बच्चे का लैंग्वेज समझने का कोशिश कर रहे हो, इज इट राइट और it's not that much right. ये चीज़ आप जैसे ही समझ लोगे, it will go supremely easy to understand कि बच्चा एग्जैक्टली बार बार फीडिंग की डिमांड क्यों कर रहा है। द वे आई सेड, अगर क्लस्टर फीडिंग है तो नॉर्मल है, अगर क्लस्टर फीडिंग नहीं है तो बोर्डम के लिए चेक करो, राइट लैचिंग चेक करो, बच्चे के साइन आप ठीक से समझ रहे हो कि नहीं वो चेक करो, और आपका फ्लो चेक करो। ये सब चीज़ें अगर आप लोग चेक कर लोगे तो इरिटेशन नहीं होगा, you will be able to handle this phase peacefully. Last but not the least, complain करने से पहले एक बार सोच लो क्या ये चीज़ पूरे दिन हो रही है। पूरे दिन में अगर एक या दो बार बच्चा क्लस्टर फीडिंग डिमांड कर रहा है, that's absolutely normal. So thank you so much all of you. Do click on to subscribe button, do like and share. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो please put it in comment box in what way you felt ये आपको हेल्प करता है। अगर आपके दिमाग में कोई टॉपिक है जिसके ऊपर Mydvija के ऊपर वीडियो बनना चाहिए, do let us know. We love to definitely think about it. Thank you so much all of you. Have great time and bye.